नमस्कार विद्यार्थियों, आपका पुनः स्वागत है ऑनलाइन कक्षाओं में। हम अध्ययन करें कक्षा दस और हमारा जो विषय है हिंदी। हमारी जो पाठ्यपुस्तक है क्षितिज, उसका जो तेरहवां अध्याय है महावीर प्रसाद द्विवेदी का। तो स्त्री शिक्षा के विरोधी कुतर्कों का खंडन, तो उसका कल हमने भाग एक का अध्ययन किया था कि किस प्रकार से जो पढ़े लिखे लोग हैं हर प्रकार से जो स्त्री शिक्षा है उसके लिए दलीलें देते हैं, तर्क देते हैं कि अगर स्त्रियों को पढ़ाया जाए तो यह सही नहीं है, इससे घर ख़राब होता है, है ना। और हर प्रकार से यानी कि वो कहते हैं कि स्त्रियों को पढ़ाना नहीं चाहिए, लेकिन जो लेखक है वो कहते हैं कि नहीं, स्त्रियों को पढ़ाना चाहिए। और प्राकृत जो भाषा है वो अपढ़ों की भाषा बताई गई है और नाट्यशास्त्र के जो नियम बनाए गए थे तो उस समय जो सर्वसाधारण की भाषा संस्कृत नहीं थी, लोग ज़्यादा संस्कृत नहीं बोलते थे और उनकी जो भाषा है वो संस्कृत नहीं थी, बल्कि जो दूसरे लोग हैं और स्त्रियों की भाषा जो है इसी कारण से प्राकृत रखने का नियम कर दिया गया था। तो ये हमने पढ़ा था भाग एक के अंतर्गत। आज हम भाग दो जो है उसका अध्ययन कर रहे हैं, जिसमें बता रहे हैं लेखक कि किस प्रकार से स्त्रियां जो हैं, स्त्रियों के लिए कोई विश्वविद्यालय नहीं था, शिक्षा की उचित प्रणाली नहीं थी, तो इसलिए जो सामान्य बोलचाल की भाषा है वो स्त्रियों की मानी गई है। तो इसी का ही वर्णन इसमें लेखक द्वारा किया गया है, जिसका अध्ययन हम आगे कर रहे हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं भाग दो के अंतर्गत कि पुराने ज़माने में स्त्रियों के लिए कोई विश्वविद्यालय न था, फिर नियमबद्ध प्रणाली का उल्लेख आदि पुराणों में न मिले तो क्या आश्चर्य है। अब देखिए लेखक कहते हैं कि पहले स्त्रियों के लिए कोई विश्वविद्यालय नहीं होते थे कि जिसमें स्त्रियां जाके पढ़ें, बालिकाएं पढ़ें और उच्च शिक्षित हो जाएं। तो फिर नियमबद्ध प्रणाली का उल्लेख आदि पुराणों में न मिले तो क्या आश्चर्य है। अब नियमबद्ध प्रणाली अगर नहीं है तो इसका उल्लेख अगर नहीं मिल रहा है तो इसमें कोई आश्चर्य नहीं होनी चाहिए, क्योंकि कोई विश्वविद्यालय था ही नहीं पहले, और उल्लेख उसका कहीं रहा हो पर नष्ट हो गया हो तो। अब देखिए लेखक एक प्रश्न भी उसमें कह रहा है कि हो सकता है कि उसका उल्लेख कहीं किया गया हो जो नियमबद्ध प्रणाली थी स्त्रियों के लिए और बाद में ये नष्ट हो गया हो। तो पुराने ज़माने में विमान उड़ते थे, बताइए उनके बनाने की विधि सिखाने वाला कोई शास्त्र। बड़े बड़े जहाज़ों पर सवार होकर लोग द्वीपांतरों को जाते थे, दिखाइए जहाज़ बनाने की नियमबद्ध प्रणाली के दर्शक ग्रंथ। अब देखिए लेखक का आक्षेप कर रहे हैं, इसमें आरोप लगा रहा है कि बताइए कि हमारे यहाँ पे बड़े बड़े जो जहाज़ हैं, विमान उड़ते थे, तो उनको बनाने की जो विद्या है सिखाने वाला कोई शास्त्र कहाँ है। और बड़े बड़े जो जहाज़ हैं जो जल में चलने वाले, जलपोत जिनको कहते हैं अपने, तो उनको बनाने की कोई नियमबद्ध प्रणाली के दर्शक ग्रंथ कहाँ हैं? पुराणादि में विमानों और जहाज़ों द्वारा की गई यात्राओं के हवाले देकर उनका अस्तित्व तो हम बड़े गर्व से स्वीकार करते हैं, परंतु पुराने ग्रंथों में उनके प्रगल्भ पंडितों पंडिताओं के नामोल्लेख देखकर भी कुछ लोग भारत की तत्कालीन स्त्रियों को मूर्ख, अपढ़ और गवार बताते हैं। अब देखिए, लेखक कहते हैं कि पुराने ग्रंथों के अंदर प्रगल्भ यानी कि जो प्रकांड विद्वान हैं, तो उसमें प्रगल्भ जो पंडिताओं, अब इस इसमें स्त्रीलिंग का प्रयोग कर दिया गया है कि उनके नामों का उल्लेख देखकर कुछ लोग भारत की तत्कालीन स्त्रियों को मूर्ख, अपढ़ और गवार बताते हैं। अब देखिए, ग्रंथों में नाम उल्लेख है लेकिन फिर भी अपढ़, मूर्ख और गवार बता रहे हैं। इसे तर्क शास्त्रज्ञता और न्यायशीलता की बलिहारी वेदों को प्राय सभी हिंदू ईश्वरकृत मानते हैं। अब देखिए, जो वेद हैं तो उन्हें सभी हिंदू जो ईश्वरकृत मानते हैं कि ईश्वर ने ही इनको बनाया है। सो ईश्वर तो वेद मंत्रों की रचना अथवा उनका दर्शन विश्ववरा आदि स्त्रियों से करवा करावे और हम उन्हें ककहरा पढ़ाना भी पाप समझें। अब देखिए, जो वेदों की रचना की गई है, वेदों में जो मंत्र हैं उनकी रचना जो है, अब लेखक कहते हैं कि ईश्वर ने जो है उनका दर्शन जो विश्ववरा जो आदि स्त्रियां जो हैं उनसे करवाया, लेकिन हम लड़कियों को नहीं चाहते कि ककहरा भी पढ़े, क्या क्या भी पढ़े, है ना। तो शीला और विजा आदि कौन थी? अब देखिए, लेखक सवाल पूछ रहे हैं हमारे से जो कि स्त्री शिक्षा को सही नहीं मानते, तो उनसे ये सवाल पूछा जा रहा है कि शीला और विजा कौन थी, वे स्त्रियां थी या नहीं थी, बड़े बड़े पुरुष कवियों से आदरित हुई या नहीं, आदरित मतलब उनका आदर सत्कार बड़े बड़े पुरुष कवियों ने किया या नहीं किया, सारंगधर पद्धति में उनकी कविता के नमूने हैं या नहीं, बौद्ध ग्रंथ त्रिपिटक के अंतर्गत थेरी गाथा में जिन सैकड़ों स्त्रियों की पद्य रचना उद्गृत है वे क्या अपढ़ थी। अब देखिए, उनका तर्क दे रहे हैं, ये उत्तर दे रहे हैं लेखक इसमें और प्रश्न पूछ रहे हैं उनसे जो कि स्त्री शिक्षा के विरोध में तर्क दे रहे थे ना। जिस भारत में कुमारिकाओं को चित्र बनाने, नाचने, गाने, बजाने, फूल चुनने, हार गूंथने, पैर मलने तक की कला सीखने की आज्ञा थी, उनको लिखने पढ़ने की आज्ञा नहीं थी। कौन विज्ञ ऐसी बात मुख से निकालेगा और कोई निकाले भी तो मानेगा कौन। तो ऐसा कोई नहीं था कि इनकी बातों को मान सकें या स्वीकार कर सकें, तो ऐसा कोई नहीं था। अत्रि की पत्नी पत्नी धर्म पर व्याख्यान देते समय घंटों पांडित्य प्रकट करें, गार्गी बड़े बड़े ब्रह्मवादियों को हरा दे, मंडन मिश्र की सह धर्मचारिणी शंकराचार्य के छक्के छुड़ा दें, गजब। अब देखिए लेखक कहता है कि अत्रि की जो पत्नी थी वो अपने पत्नी धर्म की व्याख्या करती हैं और घंटों पांडित्य प्रकट करती हैं, और गार्गी जो है वो बड़े बड़े ब्रह्मवादियों को हरा देती है। और मंडन मिश्र की जो सहधर्माचारिणी थी, यानी कि धर्मपत्नी जो थी, शंकराचार्य के छक्के छुड़ा देती हैं। ये गजब की बात है, अद्भुत बात है। इससे अधिक भयंकर बात और क्या हो सकेगी। अब देखिए भयंकर, <coughs> क्योंकि विरोध करे थे ना यहाँ पे स्त्रियों का, तो इसी कारण से वो कह रहे हैं कि क्या ऐसा हो सकता है, ये तो भयंकर बात हो गई कि जो बड़े बड़े पंडित थे, विद्वान थे, तो उनका जो है अनादर किया गया। तो हर प्रकार से भयंकर, ये इससे बढ़कर भयंकर और बात क्या हो सकती है। यह सब पापी पढ़ने का अपराध है। तो ये पढ़ने का ही अपराध है जिसके कारण से शंकराचार्य जो है उसको हारना पड़ा, ब्रह्मवादियों को हारना पड़ा। तो ये पढ़ने का अपराध है। न वे पढ़ती न वे पूजनीय पुरुषों का मुकाबला करती। अब देखिए पुरुष प्रधानता को ही इसमें एक बार अकाट्य रूप में बता रहे हैं लेखक कि स्त्रियों के लिए पढ़ना कालकूट और पुरुषों के लिए पीयूष का घूंट। अब ये दुराचार है ना, स्त्रियों को पढ़ाने की का ही कुफल है कि जो हमारे शंकराचार्य हैं या जो ब्रह्मवादी थे, है ना, तो उनको हरा दिया, या शंकराचार्य के छक्के छुड़ा दिए उनको भी हरा दिया। तो ये सारा क्या है, पढ़ने का ही दुष्परिणाम है, कुफल है, समझें। स्त्रियों के लिए पढ़ना कालकूट और पुरुषों के लिए पीयूष का घूंट है। अब देखिए स्त्रियों को पढ़ाना जो है, पढ़ना कालकूट यानी कि सबसे जो विषैला जहर है उसके समान है, लेकिन पुरुष अगर पढ़ते हैं तो वह अमृत के समान है। तो ऐसा कैसे हो सकता है? ऐसी ही दलीलों और दृष्टांतों के आधार पर कुछ लोग स्त्रियों को अपढ़ रखकर भारतवर्ष का गौरव बढ़ाना चाहते हैं। अब देखिए ऐसे कुछ तर्क देते हैं तो जिसके कारण से भारत की जो स्त्रियां हैं उनको अपढ़ करना और अपढ़ रखकर भारतवर्ष का गौरव बढ़ाना चाहते हैं। अब ये कटाक्ष किया गया है इनके ऊपर जो भारत की स्त्रियों को पढ़ाना नहीं चाहते और चाहते हैं कि हमारा जो देश है वो पुनः सिरमौर बन जाए, विश्व गुरु बने, तो ऐसा नहीं हो सकता। क्योंकि जब पूर्ण समाज जो है, चाहे उसमें स्त्री है चाहे पुरुष है, दोनों जब पूर्ण रूप से शिक्षित नहीं हो जाते तब तक जो भारत है वो पुनः ज्ञान के क्षेत्र में अग्रणी नहीं हो सकता। तो आगे इसी का वर्णन इसमें लेखक भी कर रहे हैं कि मान लीजिए कि पुराने ज़माने में भारत की एक भी स्त्री पढ़ी लिखी नहीं थी, न सही, और कहते चलो ठीक है नहीं पढ़ी लिखी थी तो कोई बात नहीं, तो उस समय स्त्री को पढ़ाने की ज़रूरत न समझी गई होगी। अब मान लीजिए कि उस समय नहीं ज़रूरत थी पढ़ाने की, पर अब तो है, यानी कि आधुनिक समय के अंदर स्त्री को पढ़ाना जो है वो ज़रूरी समझा जा रहा है, अतः पढ़ाना चाहिए। अब लेखक कहते हैं कि पढ़ाना चाहिए, पहले ज़रूरत नहीं थी तो नहीं पढ़ी स्त्रियाँ, लेकिन अब उसकी आवश्यकता है पढ़ पढ़ने की और पढ़ाना चाहिए। हमने सैकड़ों पुराने नियमों, आदेशों और प्रणालियों को तोड़ दिया है या नहीं? अब देखिए लेखक कह रहा है कि जो सैकड़ों पुराने पुराने जो नियम थे हमारे, जो आदेश थे, जो प्रणालियाँ थी, क्या तोड़ा या नहीं तोड़ा हमने? कुरीतियों को त्यागा या नहीं त्यागा? तो चलिए स्त्रियों को अपढ़ रखने की इस पुरानी चाल को भी तोड़ दें। अब स्त्रियों को नहीं पढ़ाया जाता, ऐसी जो पुरानी चाल है, जो कुरीति अपने कह सकते हैं, बुरी रीति जो है, तो उसको भी हम त्याग दें। हमारी प्रार्थना तो यह है कि स्त्री शिक्षा के विपक्षियों को क्षण भर के लिए भी इस कल्पना को अपने मन में स्थान न देना चाहिए कि पुराने ज़माने में यहाँ की सारी स्त्रियाँ अपढ़ थीं। अब लेखक कहते हैं कि हमारी प्रार्थना तो ये है कि स्त्री शिक्षा के विपक्षियों को, अब स्त्री शिक्षा के विपक्ष में जो बोलने वाले लोग हैं, उनको क्षण भर के लिए कल्पना करनी चाहिए और अपने मन में स्थान नहीं देना चाहिए कि पुराने ज़माने की सारी स्त्रियाँ ही अपढ़ थीं, पढ़ी लिखी नहीं थी अथवा उन्हें पढ़ने की आज्ञा नहीं थी। अब स्त्री शिक्षा के जो विपक्ष में बोलने वाले हैं वो कहते हैं कि पहले अपढ़ रखा जाता था, उनको पढ़ने की आज्ञा नहीं थी। तो ऐसी जो बातें हैं वो अपने मन में स्थान नहीं देना चाहिए। जो लोग पुराणों में पढ़ी लिखी स्त्रियों के हवाले मांगते हैं उन्हें श्रीमद् भागवत दसम स्कंध के उत्तरार्ध का तिरपनवां अध्याय पढ़ना चाहिए। अब देखिए श्रीमद् भागवत जो है गीता, वो भगवान कृष्ण का उपदेश है, तो उसका दसम स्कंद जो है उसका उत्तरार्ध का तिरपनवां अध्याय पढ़ना चाहिए। उसमें रुक्मणी हरण की कथा है। रुक्मणी ने जो एक लंबा चौड़ा पत्र एकांत में लिखकर एक ब्राह्मण के हाथ श्री कृष्ण को भेजा था, वह तो प्राकृत में न था। अब देखिए लेखक कहता है कि अगर कोई चाहता है कि पहले स्त्रियाँ पढ़ी लिखी थी या नहीं, तो उसका प्रमाण है श्रीमद् भागवत जो गीता है उसके दसम स्कंद के उत्तरार्ध का तिरपनवां अध्याय, उसे पढ़ना चाहिए और उसमें रुक्मणी हरण की कथा है। और रुक्मणी ने एक लंबा चौड़ा पत्र एकांत में बैठकर लिखा था और ब्राह्मण के हाथ श्री कृष्ण को भेजा था, तो वह प्राकृत में नहीं था। उसके प्राकृत में होने का उल्लेख भागवत भागवत में तो नहीं है। अगर प्राकृत में था तो उसका उल्लेख नहीं है। उसमें रुक्मणी ने जो पांडित्य दिखाया है वह उसके अपढ़ और अल्पज्ञ होने अथवा गंवारपन का सूचक नहीं है। और रुक्मणी ने जो पांडित्य दिखाया है उसमें विद्वता दिखाई है कि किस प्रकार से उन्होंने अपने पत्र को लिखा है, तो उसमें किसी प्रकार की अपढ़ता, अल्पज्ञता या गंवारपन का कोई सूच सूचना उसमें नहीं मिलती है। पुराने ढंग के पक्के सनातन धर्मावलंबियों की दृष्टि में तो नाटकों की अपेक्षा भागवत का महत्व बहुत ही अधिक होना चाहिए। और जो पुराने ढंग के पक्के सनातन धर्मी है ना, धर्मावलंबी, सनातन मतलब जो लंबे समय से आ रहा धर्म है उसका पालन पोषण कर रहे हैं, परिपालन कर रहे हैं, उसका आचरण कर रहे हैं, तो उनके सामने नाटकों की अपेक्षा भागवत का महत्व तो अधिक होना चाहिए। इस दशा में यदि उनमें से कोई यह कहे कि सभी प्राककालीन स्त्रियां अपढ़ थी, तो उसका उसकी बात पर विश्वास करने की ज़रूरत नहीं है। प्राककालीन यानी कि पहले से प्राचीन काल से प्रारंभिक काल की जो स्त्रियाँ अपढ़ थी तो ऐसा, ऐसी बात का विश्वास करने की ज़रूरत नहीं है। भगवत, भागवत की बात यदि पुराणकार या कवि की कल्पना मानी जाए तो नाटकों की बात उससे भी गई बीती समझी जानी चाहिए। अब देखिए इसमें लेखक कहता है कि अगर भागवत में जो लिखा हुआ है या पुराणों में अगर लिखा हुआ है या उसे कवि की कल्पना मान लिया जाए तो नाटक तो फिर है ही क्या उसके सामने? तो वो तो गई बीती बात समझनी चाहिए, यानी बिल्कुल ही निम्न स्तर का मानना चाहिए फिर नाटकों को। तो स्त्रियों का किया हुआ अनर्थ यदि पढ़ने का ही, पढ़ाने का ही परिणाम है तो पुरुषों का किया हुआ अनर्थ भी उनकी विद्या और शिक्षा का ही परिणाम समझना चाहिए। अब देखिए किस प्रकार की एक अच्छी बात जो है लेखक ने कही है कि अगर स्त्रियों को पढ़ा दिया और कुछ अनर्थ होता है और हम कहते हैं कि अनर्थ जो पढ़ाने का ही परिणाम है तो पुरुषों ने भी तो कुछ अनर्थ किया होगा, तो वह भी उनकी विद्या और शिक्षा का ही परिणाम समझना चाहिए हमें। बम के गोले फेंकना, नर हत्या करना, डाके डालना, चोरियाँ करना, घूस लेना, ये सब यदि पढ़ने लिखने ही का परिणाम है हो तो सारे कॉलेज, स्कूल और पाठशालाएँ बंद हो जानी चाहिए। अब देखिए, अब इसमें लेखक कहता है कि अगर स्त्रियों को पढ़ाने से ही अगर कुछ अनर्थ हो रहा है तो फिर जो पुरुष हैं अगर वो नर हत्या कर रहे हैं, डाके डाल रहे हैं, चोरियाँ कर रहे हैं, घूस ले रहे हैं, तो ये तो पढ़े लिखे, पढ़ने लिखने का ही परिणाम हो सकता है। इसी कारण से सारे स्कूल, कॉलेज, पाठशालाएँ सब बंद हो जानी चाहिए। परंतु विक्षिप्तों, बात व्यथितों और ग्रहग्रस्तों के सिवा ऐसी दलीलें पेश करने वाले बहुत ही कम मिलेंगे। और जो विक्षिप्त हैं, जिनमें सोच समझ नहीं है, है ना, जो बातों से व्यथित हो जाते हैं, ग्रहग्रस्तों, ग्रह यानी ग्रहों से ग्रस्त हैं, ऐसी वो दलीलें देते हैं। शकुंतला ने दुष्यंत को कटु वाक्य कह कर कौन सी अस्वाभाविकता दिखाई? अब देखिए जो लेखक है ना, पहले जो कुतर्क दिए गए थे स्त्री शिक्षा के विरोध में, तो उसका खंडन करते हुए कह रहे हैं। अब शकुंतला का उदाहरण ले रहे हैं इसमें कि शकुंतला ने दुष्यंत को कटु वाक्य कहकर कौन सी अस्वाभाविकता दिखाई, कि कौन सी अस्वाभाविकता थी उसमें जो कटु वचन गए थे। क्या वह यह कहती कि आर्यपुत्र शाबाश, बड़ा अच्छा काम किया जो मेरे साथ गंधर्व विवाह करके मुकर गई? तो देखिए पूरी बात पता नहीं है, लेकिन फिर भी लोग कहते हैं कि दुष्यंत को शकुंतला ने कटु वाक्य कही थी। अब लेखक कहते हैं कि पूरी बात यह है कि वो क्या कहती, क्योंकि ये कटु वाक्य कब कहे गए थे, जब दुष्यंत ने उसको स्वीकार करने से मना कर दिया था। तो वो क्या ये कहती कि आर्यपुत्र शाबाश, बहुत अच्छा किया तुमने कि मेरे साथ में गंधर्व विवाह करके मुकर गई और भूल गए मुझे। नीति, न्याय, सदाचार और धर्म की आप प्रत्यक्ष मूर्ति हैं। तो क्या ऐसा कहती वो? पत्नी पर घोर से घोर अत्याचार करके जो उससे ऐसी आशा रखते हैं वे मनुष्य स्वभाव का किंचित भी ज्ञान नहीं रखते। अब देखिए लेखक कहते हैं कि पत्नी की घोर उपेक्षा करने पर, अत्याचार करने पर अगर हम चाहते हैं कि वो कहे कि आप तो बहुत अच्छे हैं, आप तो न्याय, नीति और सदाचार का पालन करने वाले धर्म की प्रत्यक्ष मूर्ति हैं, अगर कोई आप ऐसा सोच रहे हैं तो मनुष्य स्वभाव का आपको किंचित भी ज्ञान नहीं है। सीता से अधिक सा, साध्वी स्त्री नहीं सुनी गई। अब सीता से बढ़कर साध्वी, अब देखिए, अब स्त्रियों के प्रति जो उदाहरण इसमें प्रस्तुत कर रहे हैं लेखक, वो इतिहास से कैसे संबंधित है, धर्म से संबंधित भी है। तो देखिए इसमें कहा है कि सीता से अधिक जो है साध्वी स्त्री कोई नहीं सुनी गई है। जिस कवि ने शकुंतला नाटक में अपमानित हुई शकुंतला से दुष्यंत के विषय में दुर्वाक्य कहा है, उसी ने परित्यक्त होने पर सीता से रामचंद्र के विषय में क्या कहला कहाया है सुनिए। अब देखिए कि जब शकुंतला जो है अपमानित होकर दुष्यंत से दुर्वाक्य कहती है तो परित्यक्त त्याग देने के बाद में सीता जो रामचंद्र के विषय में क्या कहती है सुनिए। वाच्य सत्वया मद्वचनात् स राजा वहनो विशुद्धामति यत् समक्षम मा लोकवाद श्रवणादहासि श्रुतस्य ततिकतव्यम सदृशम कुलस्य। अब इसका हिंदी अनुवाद देखिए नीचे दिया हुआ है कि लक्ष्मण, अब लक्ष्मण को संबोधित करते हुए उसमें कह रही है कि लक्ष्मण जा क्या ना, जरा उस राजा से कह देना कि मैंने तो तुम्हारी आंखों के सामने ही आग में कूदकर अपनी विशुद्धता साबित कर दी थी। तिस पर भी लोगों के मुख से निकला मिथ्यावाद, यानी कि झूठा जो है, झूठी बातें सुनकर ही तुमने मुझे छोड़ दिया। क्या यह बात तुम्हारे कुल के अनुरूप है अथवा क्या यह तुम्हारी विद्वता या महत्ता को शोभा देने वाली है? सीता का यह कटु संदेश कटु नहीं तो क्या मीठा है? अब देखिए सीता जी ने भी कहा है राम के प्रति, तो कहा है कि क्या सीता जी ने जो कहा है वो मीठा है क्या, अच्छी बात है क्या? राजा मात्र कहकर उनके पास अपना संदेश भेजा। अब देखिए वो उनके पति थे राम जो है, लेकिन यहाँ पे संबोधन में राजा शब्द का प्रयोग किया है, तो उनके प्रति ऐसा संदेश भेजा है। यह उक्ति न किसी गंवार स्त्री की है, किंतु एक महाब्रह्मज्ञानी राजा जनक की लड़की और मनवादी महर्षियों के धर्मशास्त्रों का ज्ञान रखने वाली रानी को ये कहा गया ऐसा। नृपस्य वर्णाश्रम पालनम यत सैव धर्मो मनुना प्रणीत है। सीता की धर्मशास्त्रज्ञता का यह प्रमाण वहीं आगे चलकर कुछ ही दूर पर कवि ने दिया है। सीता परित्याग के कारण वाल्मीकि के समान शांत, नीतिज्ञ और क्षमाशील तपस्वी तपस्वी तक ने असत्य मनुर्भरता ग्रजे में कहकर रामचंद्र का पर क्रोध प्रकट किया है। अतएव शकुंतला की तरह अपने परित्याग को अन्याय समझने वाली सीता का रामचंद्र के विषय में कटुवाक्य कहना सर्वथा स्वाभाविक है। अब देखिए, अब कोई पीड़ित है तो उसने जो अपने अगर उद्गार जो प्रकट कर दिए तो वह उसके लिए अगर राजा के प्रति कटु वाक्य कहे हैं तो उसी प्रकार से शकुंतला ने अगर कटु वाक्य कहे थे तो सर्वथा स्वाभाविक ही है। न यह पढ़ने लिखने का परिणाम है, न गवारपन का, न अकुलीनता का। अकुलीन मतलब सदाचारी अच्छे कुल का। पढ़ने लिखने में स्वयं कोई बात ऐसी नहीं जिससे अनर्थ हो सके। अब देखिए लेखक कहता है कि पढ़ने लिखने में स्वयं कोई ऐसी बात नहीं है कि उससे अनर्थ हो सके। अनर्थ का बीज उसमें हरगिज नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है अनर्थ का बीज। तो अनर्थ पुरुषों से भी होते हैं, अपढ़ और पढ़े लिखों दोनों से होते हैं। अनर्थ दुराचार और पापाचार के कारण और ही होते हैं और वे व्यक्ति विशेष का चाल चलन देखकर जाने भी जा सकते हैं। अब लेखक इसमें कहता है कि जो अनर्थ है या दुराचार है या पापाचार है उसके कारण और भी हो सकते हैं। कोई ज़रूरी नहीं कि जो पढ़ा लिखा नहीं है जो वह ही ऐसा काम करता है, बल्कि पढ़े लिखे के से भी ऐसा हो जाता है और वे व्यक्ति विशेष का चाल चलन देकर जाने भी जा सकते हैं। अतः अतः स्त्रियों को अवश्य पढ़ाना चाहिए। अब देखिए लेखक कहता है कि स्त्रियों को अवश्य पढ़ाना चाहिए। जो लोग यह कहते हैं कि पुराने ज़माने में यहाँ स्त्रियाँ न पढ़ती थी या अथवा उन्हें पढ़ने की मुमानियत थी, वे या तो इतिहास से अभिज्ञता नहीं रखते या जानबूझकर लोगों को धोखा देते हैं। अभिज्ञता मतलब जानकारी नहीं रखते या तो वे इतिहास की। समाज की दृष्टि में ऐसे लोग दंडनीय हैं, क्योंकि स्त्रियों को निरक्षर रखने का उपदेश देना समाज का अपकार और अपराध है। अपकार का मतलब तिरस्कार, निंदा करना, ये एक अपराध है। समाज की उन्नति में बाधा डालना है ये कि स्त्रियों को पढ़ाया नहीं जाए, सिर्फ जो है पुरुषों को ही पढ़ाया जाए, तो ये समाज के लिए हितकर नहीं है। शिक्षा बहुत व्यापक शब्द है। अब देखिए लेखक बताता है कि शिक्षा जो है <coughs> संकुचित शब्द नहीं है, बल्कि एक व्यापक शब्द है। उसमें सीखने योग्य अनेक विषयों का समावेश हो सकता है। पढ़ना लिखना भी उसी के अंतर्गत है। इस देश को वर्तमान शिक्षा प्रणाली, यानी कि इस देश की जो वर्तमान शिक्षा प्रणाली है वो अच्छी नहीं है। अब इस कारण यदि कोई स्त्रियों को पढ़ाना अनर्थकारी समझे तो उसे उस प्रणाली का संशोधन करना या कराना चाहिए। खुद पढ़ने लिखने को दोष न देना चाहिए। अब देखिए इसमें लेखक कहता है कि पढ़ना लिखना जो शिक्षा के अंतर्गत ही आता है और शिक्षा का जो क्षेत्र है वो बहुत व्यापक है, संकुचित नहीं है। तो इस देश की जो वर्तमान शिक्षा प्रणाली है वो अच्छी नहीं है, यानी कि उस समय के संदर्भ में ही कह रहे हैं। तो इस कारण यदि कोई स्त्रियों को पढ़ाना अनर्थकारी समझता है तो उसे उस प्रणाली का संशोधन करना या कराना चाहिए। खुद पढ़ने लिखने को दोष न देना चाहिए, यानी पढ़ने लिखने को दोष नहीं देना चाहिए। शिक्षा प्रणाली में अगर कोई दोष है तो उसे दूर करने का प्रयास करना चाहिए, संशोधन करना चाहिए उसमें। लड़कों ही की शिक्षा प्रणाली कौन सी बड़ी अच्छी है।
प्रणाली बुरी होने के कारण क्या किसी ने यह राय दी है कि सारे स्कूल और कॉलेज बंद कर दिए जाएं? अब देखिए आक्षेप कर रहे हैं लेखक इन पे कि क्या लड़कों को पढ़ा लेने से ही क्या जो शिक्षा प्रणाली है वो अच्छी है क्या लड़कों की ही? अब अगर प्रणाली बुरी है तो क्या उसमें संशोधन नहीं होना चाहिए? सारे स्कूल और कॉलेज बंद नहीं कर दिए जाने चाहिए? आप खुशी से लड़कियों और स्त्रियों की शिक्षा की प्रणाली का संशोधन कीजिए। उन्हें क्या पढ़ाना चाहिए, कितना पढ़ाना चाहिए और किस तरह की शिक्षा देनी देना चाहिए और कहाँ पर देनी चाहिए, घर में या स्कूल में, इन सब बातों पर बहस कीजिए, विचार कीजिए, जी में आवे सो कीजिए, पर परमेश्वर के लिए यह न कहिए कि स्वयं पढ़ने लिखने में कोई दोष है, वह अनर्थकर है, वह अभिमान का उत्पादक है, वह गृह सुख का नाश करने वाला है, ऐसा कहना सोलह आने मिथ्या है। अब देखिए लेखक ने जो है, जो बुद्धिजीवी हैं उन पे ही बात को डाल दिया है कि वे विचार करें, बहस करें कि किस प्रकार से जो स्त्रियां हैं उनको पढ़ाना चाहिए, कितना पढ़ाना चाहिए, घर में पढ़ाना चाहिए, स्कूल में पढ़ाना चाहिए। तो हर प्रकार से वो विचार करना चाहिए और वे ये नहीं कहें कि यह जो शिक्षा वो अनर्थकारी है, अभिमान का उत्पादन करने वाली है, घमंड को बढ़ाने वाली है, गृह सुख का नाश करने वाली है। तो ऐसा कहना तो सर्वथा ही सोलह आने मिथ्या है, सोलह आने झूठ है, अर्थात बिल्कुल ही झूठ है ये कि शिक्षा से अभिमान जो है वो जागृत होता है, घमंड पैदा होता है, घर के सुख का नाश होता है, ये अनर्थकारी है। तो ऐसा कुछ नहीं है, बल्कि शिक्षा के द्वारा ही समाज जो है वह उन्नति कर सकता है और हर प्रकार से समाज की प्रगति जो है, जो उन्नति है वो संभव हो सकती है। तो ये था हमारा दूसरा अध्याय। ये जो तेरहवां अध्याय हमने किया है अध्ययन, महावीर प्रसाद द्विवेदी द्वारा रचित स्त्री शिक्षा के विरोधी कुतर्कों का खंडन। तो आशा है कि आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा। तो इसी के साथ ही अपनी बात को विराम देते हुए धन्यवाद।